बागवान साथियों, आपका स्वागत है एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। तो बागवान साथियों, जो मैं वैरायटी आपको इस वीडियो में दिखाना चाहूँगा सेब की, वो है Mema मी स्टार रेड डिलीशियस की वैरायटी। तो आप ये देखिए यहाँ पे, ये अभी हमारे तीन साल के प्लांट हुए हैं और इसमें जो फ्रूट है वो सिक्सटी प्लस फ्रूट हमने इस साल इसमें रखा है। तो मेमा मी स्टार देखिए आप किस तरह का बना है। एम नाइन पे अगर मैं बात करूँ, जो इम्पोर्टेड प्लांट्स आते हैं, जो वैरायटी का ट्रू करेक्टर है आपको दो साल के बाद देखने के लिए मिलेगा। आ, किसी भी वैरायटी में, चाहे वो गाला हो चाहे वो रेड डिलीशियस के स्ट्रेन्स हो। तो आप ये देखिए, ये जो मेमा मी स्टार है तो इसका ये भी थर्ड ईयर है, तीन साल पूरे हुए तो फोर्थ ईयर चला है। तो इस साल जो वैरायटी है वो काफ़ी अच्छी लग रही है देखने में भी, और जो साइज़ है इतना फ्रूट रोड रखने के बाद और पानी की कमी होने के बाद, बारिश ना होने के बाद भी जो साइज़ है वो इसका काफ़ी अच्छा बन रहा है। और रही बात इसकी हार्वेस्टिंग की, तो इसकी हार्वेस्टिंग आप जो लेट करोगे, मेरी एलिवेशन है सेवेंटी एट हंड्रेड फीट, तो मेरी एलिवेशन में अगर हम लेट हार्वेस्टिंग करेंगे तो इसमें जो कलर है और साथ में जो टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा आता है। अगर आप अर्ली हार्वेस्टिंग करते हो तो जो टेस्ट है और जो अंदर दाना है फ्रूट का वो भी मेच्योर नहीं होता है, जिस वजह से जो रेड डिलीशियस का टेस्ट है एज़ कंपेयर टू गाला के वो उतना अच्छा नहीं आता है। यहाँ पे आप देखिए गाला जो ये है, ये अगर आप कच्चा भी तोड़ोगे फिर भी इसमें जो हल्का फुल्का टेस्ट है वो रहता ही है। अगर आप रेड डिलीशियस का टेस्ट देखें तो वो तभी आएगा जब ये फुली मेच्योर हो जाएगा, तब जाके ही मेमा मी स्टार जो ये हाई कलर स्ट्रेन वैरायटी है उसका टेस्ट प्रॉपर आएगा। तो आप सभी से यही हम रिकमेंड करते हैं कि जो हाई कलर स्ट्रेन वैरायटीज़ है उसको पहले पूरा मेच्योर होने दे, उसके बाद ही आप हार्वेस्टिंग इन वैरायटीज़ की कर सकते हो, क्योंकि इसमें कलर जल्दी आता है और जो अंदर से दाना है वो मेच्योर लेट होता है। अगर फुल मेच्योर में आप तोड़ोगे तो जो इसका टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा टेस्ट आपको मिलेगा। पर कंडीशन इसकी यही है कि आप प्रॉपर टाइम इसको हार्वेस्ट करो। तो इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही, धन्यवाद।